अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको कुछ ज़रूरी और इम्पोर्टेंट अपडेट बताएंगे। अगर आप सऊदी अरब के अंदर रहते हो या किसी भी देश के अंदर रहते हो और ये जानना चाहती हो कि अभी हमारे देश में कब रमज़ान है और क्या बदला गया है अभी रमज़ान को लेकर है सऊदी गवर्नमेंट की तरफ से और सऊदी कोर्ट की तरफ से क्या अपडेट किया गया है रमज़ान को लेकर, तो ये सारी जानकारी इस वीडियो में आपको बताएंगे। आप जरूर पूरा देखें ताकि पूरी जानकारी मिल जाए। दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दें कि ये अपडेट उन लोगों के लिए बेहद इंपॉर्टेंट है जो लोग रोज़ा रखे हुए थे और इसके अलावा और बाकी जितने भी लोग हैं जो लोग अभी रमज़ान के बारे में जानना चाहते हैं, इसके अलावा जो लोग अभी सऊदी अरब के अंदर रहते हैं और ये जानना चाहते हैं कि अभी ईद अल फित्र कब है, तो मैं आपको बता दें कि खगोलीय विज्ञान की तरफ से अपडेट किया गया है कि अभी 25-13 विशेषज्ञ, मतलब इतने विशेषज्ञ की तरफ से कहा गया है कि गुरुवार को ईद का चांद देखना नामुमकिन है। और यहाँ पर अपडेट के अनुसार कहा गया है कि खगोल विज्ञान की तरफ से आगे अपडेट किया गया है कि सभी इस्लामिक देश, चाहे वो सऊदी हो, कुवैत हो, कतर, बहरीन हो या बाकी आसपास के जो देश हैं, जितने भी गल्फ देश हैं, उनको यहाँ पर अपडेट किया गया है। कहा गया है कि अर्ध चंद्रकार चंद्रमा की नंगी आंखों से नहीं देखा जा सकता है और ना ही नवीनतम दूरबीन से भी उपयोग करके देखा जा सकता है। यहाँ पर ये अपडेट किया गया है कि आपको ध्यान रखना है कि अगर कोई भी देखता है तो तुरंत कोर्ट में उसकी गवाही जो है दर्ज की जाएगी, इसलिए वो तुरंत जो है उसकी जानकारी दे। हम आपको बता दें कि चंद्रमा क्षितिज से 6 डिग्री ऊपर दिखाई दे और यहाँ पर गुरुवार को मक्का में चांद तापमान 5.1 डिग्री, येरूशलेम में 5.4 डिग्री, काहिरा में 5.5 डिग्री, अबू धाबी में 4.7 डिग्री तापमान चंद्रमा का गुरुवार को रहेगा। आगे अपडेट किया गया है कि उन देशों में शुक्रवार 21 अप्रैल को ईद मनाई जाएगी। चांद का चंद्र खगोलीय गणना में सिद्ध हो जाएगा अगर कोई भी चांद देख लेता है तो। आंख से देखना संभव नहीं है, किसी अन्य देश में जहां चांद दिखता है वहीं पर सिद्ध होगा और वहीं पर माना जाएगा। यानी पूरी तरह से अगर बात करें तो गुरुवार को चांद देखना संभव नहीं है, इसलिए अभी ये कंफर्म नहीं कहा जा सकता है कि जो अभी ईद वो कब होगा। लेकिन हम आपको बता दें कि रमज़ान 30 दिनों का होगा, जबकि ईद शनिवार 22 अप्रैल को होगी। इस तरह से अपडेट किया गया है। बाकी जैसे ही नई अपडेट आती है मैं आपको जल्द अपडेट करेंगे।